दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel VA Technical में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कि अपने Instagram account का date of birth change kaise kare सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेंगे तो आप बहुत ही आसानी से अपने Instagram का date of birth change कर सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे जो भी वीडियो हम बनाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करेंगे आपका होम पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों, उसके बाद आपको अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे आप प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। दोस्तों, उसके बाद आपको थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, उसके बाद आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे आप सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों, उसके बाद आपको अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि आपके सामने अकाउंट सेंटर का नया पेज ओपन हो गया है। दोस्तों, उसके बाद आपको थोड़ा नीचे चले आना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पर्सनल डिटेल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। दोस्तों, आपको पर्सनल डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, आपके सामने पर्सनल डिटेल का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों, उसके बाद आपको बर्थडे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि बर्थडे का ऑप्शन ओपन हो गया है। दोस्तों, अपने अकाउंट का date of birth change करने के लिए आपको एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, उसके बाद आपको यहाँ पे कट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नया date of birth को सेट कर लेना है। दोस्तों, आप इसी तरह से नया date of birth को सेट कर लेना है। सेट करने के बाद आपको सेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, उसके बाद आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद एक एसएमएस आएगा, आपको यहाँ पे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे आप कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके Instagram account का date of birth change हो जाएगा। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और अगर यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।